तो सबसे पहले तो आप सबको हैपी नीव एर कि आज है फर्स जनरी लेकिन जब यह वीडियो के साथ शेयर होगा तो शेयर डेट आगे निकर जाएगी लेकिन मेरी तरफ से आप सबको नव वर्ष की हार्दिक शुप कामना है आज मैं आपको लेके जा रहा हूं इंटरनेशनल डेस्टिनेशन जैसे आपको मेरे पुराने वीडियो जाकर देखें कर दो पता चला कि मैं कहां जा रहा हूं मैं जा रहा हूं इस टाइम में खड़ा हूं चंटीगड़े एरपोर्ट पर दिली एरपोर्ट पर नहीं यह मेरे गड़ से शरफ 40 मिनट के दूरी पर है आपको मेरा वीडियो क्या देखना चाहिए सब्सक्राइब में सुपर ट्रेवर अपनी फैमली के साथ जाता हूं मेरे वीडियो जेखते रहा हूं कि आइपने लिए तला सकने आपके सामसे और बस तो फिर चलते हैं आलेंट की और पर अपने अपने लिए प्रकाइब मेरे वीडियों पर पर दूस्कों आपको बता ही ही ताही जिसने के लिए अपने लिए टिकित पास्पोर्ट इंट्रनेशनल पार्टस के लिए अब यहां से बैक्स को स्कैन किया जाता है अब यहां से बैक्स को स्कैन किया जाता है और देखते हैं स्क्योर्टी चेक के लिए इससे आगे कैमरा अलाओड नहीं है बैक्स कैन करने के बाद आप काउंटर पर जाएए वहां पर अपनी टिकेट दिखाएए अपको बोर्डिंग पास इशू हो जाएगा बोर्डिंग पास लेकर आप इमिग्रेशन के तरू जाएएंगे और इमिग्रेशन के बाद स्क्योर्टी चेक और स्क्योर्टी के बाद या जीट्स के पास आपको वेट करना पड़ेगा अपनी प्लाइट का जैसे मैं इस ताहीं बेट कर रहा हूं तो अई मैं चंडीगर हूं और मैं कोनेक्टिंग फ्लाइट है चंडीगर तो डेली मैं फाइवाज रुकूंगा उसके बाद दूपयार को दो बजे डेली टू वैंकॉक लो दो नहां प्लाइट है बेली आपको लेता हैं produce बाद के बाद है चंडीगर है और मैं को दो बड़ेगा प्लाइबर रख़गि जढैंकॉकूंगर बड़ेगा मैं खराग। झाल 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 तो इस ट्राइम मैं देली से बैंकोक के लिए निकलने के लिए त्यार हूं और यह है एर इंडिया का 332 ड्रीम लाइनर इसका स्पेस में आपको लिखाता हूं काफी अच्छा है यह इसका लेक स्पेस है लेक स्पेस काफी अच्छा है और साथ में दिया गया है यह टच्स्क्रीन एंटर्टेन्मेंट जिससे आप पूरे सफर में बोर नहीं होंगे तो काफी अच्छे वैसे एर इंडिया की सफिस बहुत अच्छी है जब मैं चंडिगर से डेली पहुंचा था तो मुझे ट्रांसफर करना था तो एक स्पेसल एर इंडिया का बं तो आके में आपको इसके अभी खाना भी आएगा थोड़ी देर बाद उसके रिव्यूज के बारे में बताता हूं अब एर इंडियास की रिफ्रेश्मेंट दे रहे हैं इसमें स्टार्टिंग में नोंने एक कोल्ड रिंग आप बियर विस्की या और औरेंज जूज टुमैटो जूज भी ले सकते हैं मैंने कोला प्रेफर किया है इसके बाद लंच में क्या मिलता है वह मैं आपको दिखाते हैं तो यह है एर इंडिया 332 का लंच तो आईए एक एक चीजें मैं आपको बताता हूं क्या क्या दिया यह नोंने सबसे पहले दी है यह यह वाटर मोटल साथ में यह एक पल गुलाब जामुल यह सैलेट यह पटर इस बेसिकली नॉन वेज और यह राइस के साथ चिकन कड़ी है वेज में भी है वेज में है बेसिकली करता हूं मैं आपको इस बेसिकली लेडी फिंगर विद राइस अच्छा नास्ता है अच्छा लंच है